आप देख सकते हो ये Duplicate pipe है, इस कारण से ये पिचक गया है।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि आपको PVC pipe खरीदने से पहले कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए, इसके बारे में हम इस वीडियो में जानकारी देखने वाले हैं। जैसे कि दोस्तों, आपको पता है PVC pipe हमें construction के वर्क के लिए या खेतों में पाइपलाइन डालने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसमें अगर देखा जाए तो आपको एक इंच से लेके PVC pipe चार पांच इंच तक अच्छे से मिल जाता है। अगर इसमें देखा जाए तो आपको एक इंच का PVC pipe, दो इंच का PVC pipe, तीन इंच का PVC pipe, चार पाँच इंच का PVC pipe भी मिल जाता है मार्केट में। लेकिन सबसे पहली बात और सबसे बड़ी बात यह है कि कौन सा PVC pipe अच्छा होता है और मार्केट में देखा गया तो आपको बहुत सारे ऐसी कंपनीज मिल जाएंगी जो कि Duplicate PVC pipe बनाती है। जैसे कि दोस्तों आपको पता होगा ऐसी बहुत सारी जगह है जहां पर आपने एक बार PVC pipe डाल दिया तो आपको उसको रिप्लेस करना लगभग नामुमकिन होता है। जैसे कि आप construction करते वक्त अगर स्लैब के अंदर कोई PVC pipe डालते हो तो वो आपको रिप्लेस करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, या तो आप उसको रिप्लेस ही नहीं कर सकते। अगर आप किसानों की बात करें, अगर खेतों में उनको पाइपलाइन करनी होगी तो वो पाइपलाइन अगले 20 या 25 साल के हिसाब से की जाती है। अगर आप Duplicate PVC pipe के साथ वो पाइपलाइन करोगे तो आपकी पाइपलाइन जल्दी खराब होने का चांसेस वहां पे होता है। तो दोस्तों Duplicate कंपनी का PVC pipe आप कैसे पता कर सकते हो? तो दोस्तों उसके लिए आप इमेज में देख सकते हो, आपको एक पकड़ लेनी है। इमेज में जैसे दिखाई दे रहा है उस हिसाब से आपको पकड़ से उस pipe को पकड़ना है और आपको पकड़ से उस pipe को मोड़ देना है। अगर वो pipe आपका Duplicate कंपनी का होगा तो आपके pipe में वहां पे चीरा लग जाएगा या तो pipe आपका वहां से कट हो जाएगा। अगर देखा जाए तो Duplicate PVC pipe बनाने वाली कंपनी होती है, वो PVC pipe मोटाई होती है जिसको हम जाड़ी बोल सकते हैं, वो बहुत पतली होती है। उसके कारण से वो बहुत हार्ड होता है और जब भी आप उसको पकड़ से पिचकाने की कोशिश करोगे तो वहां पे एक क्रैक बन जाएगा। वही आप दोस्तों अगर Original PVC pipe अगर आप देखोगे तो वो pipe की जाड़ी जो होती है वो अच्छे से मोटी होती है, जिसके कारण से आपने अगर आपके पकड़ से उसको पिचकाने की कोशिश भी की तो भी pipe थोड़ा सा पिचक जाएगा, लेकिन वो टूटेगा नहीं। आप इमेज में देख सकते हो अगर Original pipe रहेगा तो वो टूटेगा नहीं। इस तरह से दोस्तों आप Duplicate PVC pipe बनाने वाली कंपनी और Original PVC pipe बनाने, बनाने वाली कंपनी का डिफरेंस आप पता कर सकते हो। दोस्तों आप Original कंपनी के साथ थोड़ा सा ज्यादा पैसा भी दोगे तो भी कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि वो आपको अच्छी क्वालिटी प्रोवाइड करती है। अगर आप लॉन्ग टर्म के बारे में सोच रहे हो, मतलब अगर आप 20-25 साल तक आपका pipe खराब न हो ऐसा सोच रहे हो, तो आपको थोड़े ज़्यादा पैसे देके Original कंपनी के साथ ही जाना चाहिए। तो ऐसे वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको ऐसे ही जानकारी आगे मिलती रहे।